Hello friends, good morning, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personalitydevelopment और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में, और आप सबका प्यार इस चैनल को मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, गर्मियाँ आ चुकी हैं। गर्मियों की तपिश हम सब अपने चेहरे पर, अपने बॉडी पर फील करना शुरू कर चुके हैं और बहुत सारी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हमें गर्मियों के आते ही शुरू हो जाती हैं। बहुत सारे प्रयास हम करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को हम अपनाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी गर्मियों की वजह से sun tan, sunburn, uneven skin, monkey mouth, dark circles, tanning, sunburn, छोटी छोटी घमौरियाँ होना, ये कुछ एक ऐसी समस्याएं हैं जो हमें बहुत ही आसानी से अपनी जकड़न में ले लेती हैं और हम इनकी गिरफ्त में आने के बाद बहुत सारे प्रयास करते हैं, लेकिन उसके बाद भी अपने आप को इन सारी प्रॉब्लम से मुक्ति नहीं दिला पाते। सो, क्या करना चाहिए हमें इनसे ठीक करने के लिए? तो इसी के लिए है ये मेरा आज का वीडियो। इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स के बारे में जो इंग्रेडिएंट आपके कॉस्मेटिक्स में होने चाहिए, और मेजरली तीन वो इंग्रेडिएंट्स जो आपके कॉस्मेटिक्स में अगर होंगे तो आपकी गर्मियां बहुत सुकून से निकलेंगी, आपको गर्मियों में किसी भी तरह की स्किन की प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपकी स्किन हमेशा जैसे विंटर्स में बहुत ज़्यादा हेल्दी रहती है, फिट रहती है, गर्मियों में भी उतनी ही ज़्यादा खूबसूरत आपको दिखाई देगी। सो, पहली जो चीज़ आती है दोस्तों यहाँ पर, वो आता है Charcol powder. Charcol powder अगर आपके इंग्रेडिएंट्स में होता है या आपके वो कॉस्मेटिक्स जो आप इस्तेमाल करते हो उन कॉस्मेटिक्स में होता है, तो उसकी वजह से आपकी स्किन पे बनने वाला एक्स्ट्रा ऑयल आप बहुत धीरे धीरे करके उसे निकाल लेते हो, और जैसे ही वो एक एक्स्ट्रा ऑयल निकलता है तो आपकी स्किन पर ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स और जो पिंपल्स आने का जो फ्रिक्वेंसी है वो धीरे धीरे रिड्यूस होने लग जाता है। और जैसे ही ये फ्रिक्वेंसी रिड्यूस होगा आपकी स्किन के अंदर बहुत ही खूबसूरत ग्लो आपको दिखाई देने वाला है। सो, बहुत ज़रूरी है ये समझना कि आप सबसे पहले अपनी स्किन में बनने वाले एक्स्ट्रा ऑयल को कंट्रोल करेंगे। नंबर दो जो इंग्रेडिएंट आता है दोस्तों, वो आता है आपका Kaolin powder. Kaolin powder जो है वो एक तरह का नेचुरल क्ले होता है जिसको कि फेस पैक बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो गर्मियों में ज़्यादातर जब हमारे शरीर में, हमारी स्किन में हमें घमौरियाँ हो रही होती हैं, अगर उस समय में हम Kaolin powder से बने हुए फेस पैक्स का इस्तेमाल करें तो वो हमारी स्किन को कूलिंग इफेक्ट देते हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन के अंदर किसी भी तरह का जो अलाइयाँ होने का या जो घमौरियाँ होने का, जिसको इंग्लिश में हम प्रिकली हीट्स बोलते हैं, वो होने के खतरा बहुत कम हो जाता है और हमारी स्किन नेचुरली ग्लो करने लगती है, शाइन करने लगती है। Kaolin powder आपको अमेज़ॉन पर भी बहुत इजीली मिल जाता है। आप उसे मुल्तानी मिट्टी के साथ मिला करके भी अपना जो फेस पैक है वो बना सकते हैं और ये आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देने वाला है।
नंबर तीन जो इंग्रेडिएंट आता है दोस्तों, या नंबर तीन जो प्रोडक्ट आता है जो आपको गर्मियों में ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए, वो होता है आपका एस पी एफ सनस्क्रीन। क्योंकि सनस्क्रीन एक ऐसी चीज़ है जो हमें गर्मी के अंदर जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस आती हैं उनसे प्रोटेक्शन देता है। अगर हमने गर्मियों के अंदर सनस्क्रीन नहीं लगाया तो उसकी वजह से क्या होगा, हमारी स्किन झुलसने लगेगी, हमारी स्किन धीरे धीरे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की वजह से अंदर से डैमेज होने लगेगी। सो बहुत ज़रूरी है सनस्क्रीन लगाना। मैं हमेशा बोलता हूँ गर्मियों में ही नहीं सर्दियों में भी आपको सनस्क्रीन लगाना चाहिए, क्योंकि सूरज की किरणें तो सर्दियों में भी हमारी धरती पर आती हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि अपनी स्किन को सनरेज से प्रोटेक्ट करके रखना। इसके लिए आपको ये बेस्ट रिजल्ट देने में आपकी मदद करते हैं। सो, दोस्तों, आपको सनस्क्रीन कौन सा लगाना चाहिए, अब एक सवाल आता है। तो मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप स्किन अफेयर्स का एक S P F fifty sunscreen ज़रूर लगाएं। ये आपको आपकी स्किन के साथ में एडजस्ट करने में आपकी मदद करता है। इसके अंदर एक क्रॉल नाम का इंग्रेडिएंट है जो कि naturally oily, normal, dry, combination, sensitive, mature skin के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता है, जिसकी वजह से आपको किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता कि अगर आपकी स्किन ऑयली है तो क्या लगाएं, ड्राई है तो क्या लगाएं, या कॉम्बिनेशन है तो क्या लगाएं। आप एक ही सनस्क्रीन को बारह महीने लगा सकते हैं। मैं आपको इसका परचेज लिंक, जहां से आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप इसे ईजीली जाके परचेज़ कर पाएंगे। सो, दोस्तों, ये तो थे आज के हमारे तीन टिप्स जो कि आपको गर्मियों में खूबसूरत स्किन को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। सो, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ के साथ मोटिवेशन देने के लिए इस चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फेसबुक या इंस्टाग्राम पर अगर आप हमें देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें, ताकि हमें आपके इन लाइक्स और मोटिवेशंस की वजह से और भी ज़्यादा एनर्जी मिले, ताकि हम आपके लिए नित नए वीडियोस क्रिएट करके ला, ला सकें। Thank you so much, bye bye, love you all.